नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिवेश, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम जानेंगे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न। तो दोस्तों आज इस सीरीज का भाग पाँच हम शुरू करने वाले हैं। तो दोस्तों मैंने आप सभी को पहले ही बता रखा है, यह जो सीरीज है उत्तराखंड पुलिस, forest guard, आबकारी सिपाही, प्रवर्तन सिपाही और यूके ट्रिपल सी द्वारा जितनी भी परीक्षाएं आयोजित की जाती है उन सभी के लिए यह सीरीज बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होने वाली है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। अगर दोस्तों आपने इस सीरीज़ के पहले वाले चार भाग नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाके मैंने इसकी एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न, तो आप उस प्लेलिस्ट में जाके इन भागों को देख सकते हैं, ठीक है। या उन भागों का जो लिंक है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके उन वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक है, उत्तराखंड में गढ़ केसरी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, जो कि गढ़ केसरी के नाम से भी जाने जाते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं, उत्तराखंड में फूलों की घाटी की खोज किसने की थी? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है फ्रैंक एस स्मिथ ने उत्तराखंड में फूलों की घाटी की खोज की थी, ठीक है, जो कि चमोली में है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, कुंभ नगरी हरिद्वार में शांति कुंज की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर है पंडित श्री राम शर्मा ने कुंभ नगरी हरिद्वार में शांति कुंज की स्थापना की थी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा देखते हैं, टाइगर फॉल स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है चकराता में टाइगर फॉल स्थित है। चलिए क्वेश्चन नंबर पांचवा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जेल जाने वाली उत्तराखंड की पहली महिला कौन है या कौन थी? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है बिशनी देवी शाह, जो स्वतंत्रता संग्राम के दौरान प्रथम महिला जो जेल जाने वाली थी वो बिशनी देवी शाह थी। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर छठा देखते हैं, बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की तिथि किस दिन निश्चित की जाती है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह है बसंत पंचमी को बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की तिथि निश्चित की जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सातवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सातवां है, उत्तराखंड में वृक्ष मानव के नाम से प्रसिद्ध व्यक्ति कौन है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह है विश्वेश्वर दत्त सकलानी, जो कि उत्तराखंड में वृक्ष मानव के नाम से भी जाने जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां है, मोलाराम किसके लिए विख्यात है? तो दोस्तों मोलाराम है चित्रकारी के लिए विख्यात है और उनकी जो चित्रकला है वो गढ़वाल के लिए बहुत ही विख्यात चित्रकला है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौवां देखते हैं, उत्तराखंड का गांधी किसे कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है इंद्रमणि बडोनी को उत्तराखंड का गांधी कहा जाता है। तो इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दसवां है, कोटेश्वर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है भागीरथी नदी पर कोटेश्वर बांध स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है, गढ़वाल पेंटिंग्स के लेखक कौन है? तो मुकुंदी लाल गढ़वाल पेंटिंग्स के लेखक हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारहवां देखते हैं, ढोल सागर की ज्ञाता के रूप में किसे जाना जाता है? तो उत्तम दास को ढोल सागर की ज्ञाता के रूप में जाना जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरहवां देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरहवां है, कुली बेगार आंदोलन के नायक कौन थे? तो बद्रीदत्त पांडे कुली बेगार आंदोलन के नायक थे या नायक कहे जाते हैं बद्रीदत्त पांडे। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं, कुमाऊं की लक्ष्मीबाई किसे कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है जिया रानी को, और गढ़वाल की जो है तीलू रौतेली को कहा जाता है। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाते हैं, कुमाऊं की जिया रानी को कहा जाता है लक्ष्मीबाई और गढ़वाल की किसको कहा जाता है? तीलू रौतेली को। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं, द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित होने वाली उत्तराखंड की प्रथम महिला कौन है? तो हंसा मनराल द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित होने वाली उत्तराखंड की प्रथम महिला है। ठीक है, हंसा मनराल, तो आप याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलहवां देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सोलहवां है, गढ़वाल के इतिहास में नाक काटने वाली रानी के नाम से कौन रानी प्रसिद्ध है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है कर्णावती। तो गढ़वाल के इतिहास में नाक काटने वाली रानी के नाम से कर्णावती रानी प्रसिद्ध है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रहवां देखते हैं, किस शहीद के नाम से चंबा में प्रतिवर्ष 20 मई को मेला आयोजित किया जाता है? तो शहीद गब्बर सिंह नेगी के नाम से प्रतिवर्ष चंबा में 20 मई को मेला आयोजित किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारहवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारहवां है, डोली पालकी आंदोलन किससे संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है शिल्पकारों से डोली पालकी आंदोलन संबंधित है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां देखते हैं, भिलंगना नदी का उद्गम स्थल है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है खतलिंग हिम शिखर पर भिलंगना नदी का उद्गम स्थल है। क्वेश्चन नंबर बीसवां आखिरी प्रश्न है, उत्तराखंड में देवताल कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है चमोली जिले में उत्तराखंड देवताल स्थित है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जो मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिले, जिससे आप हमेशा ऐसी नॉलेजफुल वीडियो देखते रहें। तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।